Hello everyone, welcome to generous mom. तो आज का हमारा टॉपिक है summer holidays में बच्चों को मोबाइल या टीवी की लत से आप कैसे छुटकारा दिलवा सकते हैं। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ 8 टिप्स जिनको आप फॉलो करके काफ़ी हद तक बच्चों की इन हैबिट्स को छुड़वा सकते हो। ज़रूरत से ज़्यादा कोई भी चीज़ हमें नुकसान पहुंचाती है, ये आप सबको पता है। बच्चों का ज़रूरत से ज़्यादा टीवी या फिर मोबाइल पर समय बिताना उनकी सेहत के लिए और उनके विकास के लिए बहुत ज़्यादा चिंताजनक बात है। इससे बच्चों की जो मेंटल हेल्थ होती है उस पर भी बहुत ज़्यादा बुरा असर इसका पड़ता है। summer vacation में बच्चों के पास स्टडीज़ का इतना ज़्यादा काम नहीं होता है, जिससे कि मैक्सिमम टाइम बच्चों का मोबाइल या फिर टीवी देखने में बीत जाता है। ज़्यादा फ़ोन और टीवी देखने से भी बच्चों के स्वभाव में काफ़ी ज़्यादा चिड़चिड़ापन आ जाता है। अगर आप अपने बच्चों की मोबाइल और टीवी की इस आदत से परेशान हैं तो इन 8 टिप्स को फॉलो करके आप काफ़ी हद तक इन आदतों को बच्चों से छुड़वा सकते हैं और इन summer vacation को आप फ्रूटफुल बना सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। First step is help in household chores. बच्चों को summer holidays में अपने काम खुद से करने के लिए मोटिवेट करें, पर आपने एक बात का ध्यान रखना है कि आपने बच्चों को कभी भी डांट कर काम करने के लिए नहीं कहना है। अगर आप बच्चे को प्यार से बोलोगे, बच्चे डेफिनेटली खुश होकर वो काम करेंगे। आप ये कुछ छोटे छोटे काम बच्चों से करवा सकते हैं, जैसे कि उन्हें अपना बेड साफ करने के लिए बोलें, उनको जो गारमेंट्स हैं वो खुद वॉश करने के लिए आप बच्चों को बोल सकते हो, वाटर बॉटल आप बच्चे को फिल करने के लिए बोल सकते हो और अपना कमरा बच्चे को अरेंज करने के लिए आप बोल सकते हो। और किचन के काम करने में बच्चे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड और इंटरेस्टेड होते हैं, तो किचन के कामों में भी आप बच्चों की हेल्प ले सकते हो। Tip number 2 is book reading. Summer holidays में बच्चों को अपनी कोर्स बुक पढ़ना उतना पसंद नहीं आता है, तो हॉलीडेज़ में आप बच्चों को उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बुक्स दे सकते हैं जो भी बच्चे पढ़ना चाहें। इससे क्या होगा, एक तो बच्चे की रीडिंग हैबिट बनेगी, दूसरा उसकी जो इमेजिनेशन है वो वास्ट हो जाएगी और उसकी जो फ्लुएंसी है और जो रीडिंग है उसमें भी इम्प्रूवमेंट होगी और बच्चे का बार बार फ़ोन या टीवी की तरफ ध्यान नहीं जाएगा। Next tip is watering plant and grow one plant. बच्चों को नेचर से जोड़ने के लिए आप बच्चों को प्लांट्स को वाटरिंग करने के लिए बोल सकते हो, या फिर summer holidays में आप एक प्लांट लेके बच्चे को उसकी केयर और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हो। और पानी वाले जो काम होते हैं बच्चों को करना काफ़ी अच्छे लगते हैं, और इससे बच्चों में केयर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की जो फीलिंग है वो डेवलप होगी। नेक्स्ट पॉइंट है morning and evening walk. Summer holidays में बच्चों के पास काफ़ी टाइम होता है और घर में खाली बैठे रहने से बच्चे मोबाइल और टीवी के हैबिचुअल हो जाते हैं। तो इसके लिए आप बच्चे को नियर बाई पार्क या प्लेग्राउंड में मॉर्निंग और इवनिंग वॉक पर लेके जा सकते हो। इससे बच्चों को भूख भी लगेगी और थकान की वजह से उनको नींद भी अच्छी आएगी। Next point is fix mobile time. बच्चों को मोबाइल चलाने के लिए आप टाइम फिक्स कर सकते हो और उस टाइम के अकॉर्डिंग ही आपने बच्चे को फ़ोन देना है। इसके लिए आप अलार्म भी सेट कर सकते हो कि इतने टाइम से लेके इतना टाइम बच्चा फ़ोन देखेगा, और अगर आप बिजी भी हो गए हो तो इससे आपको याद रहेगा। Next point is exercise and yoga. Summer holidays में लेट सोना, लेट उठना, इससे रूटीन जो है काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है। आप बच्चे को डेली आधा घंटा मॉर्निंग में एक्सरसाइज या योगा करवा सकते हैं। इससे बच्चे का जो डेली रूटीन है वो काफ़ी हद तक ठीक रहेगा। Next point is say no to mobile. Young age में बच्चे को मोबाइल ना दें। जैसे कि बच्चा छोटा होता है तो हम मोबाइल फ़ोन दिखाकर बच्चे को दूध या खाना खिलाते हैं। इससे बच्चे फ़ोन के हैबिचुअल हो जाते हैं और छोटे छोटे काम करने के लिए बच्चे फिर फ़ोन की डिमांड करने लगते हैं। Next and last tip of this video, बच्चों को स्कूल डेज में इतना टाइम नहीं मिल पाता है जिससे वो साइकिलिंग कर पाएँ, तो summer holidays में मॉर्निंग और इवनिंग में एक एक घंटा बच्चों को साइकिलिंग करवा सकते हैं। इससे बच्चों की हेल्थ भी अच्छी रहेगी और बच्चे फिट भी रहेंगे। तो ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप अपने बच्चों को summer holidays में बिजी एंड active रखने के लिए कौन कौन सी एक्टिविटीज़ उनको करवा रहे हो, आप मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हो।